Welcome to our channel. ये जो कंटिन्यू सीरीज़ में आप हमारा लेक्चर चल रहा है, ये लेक्चर नंबर फोर है। हम मैंने पिछले लेक्चर में आपको concavemirror के जो रूल्स हैं वो समझाए थे और इस लेक्चर में हम समझेंगे कि image formation by concavemirror, कि concavemirror जो है वो कैसे इमेज फॉर्मेशन होती है और इसमें डिफरेंट केसेस को हम कंसीडर करेंगे। जो अलग-अलग केसेस हैं हम हर एक केस को कंसीडर करेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही हम इमेज फॉर्मेशन सीखेंगे। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। अगर अच्छा लगता है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो हमारा फर्स्ट जो केस है वो पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट में सबसे पहला केस है विद इन द फोकस, मतलब फोकस के अंदर ऑब्जेक्ट है, कहीं पोल और फोकस के बीच में। जैसे मैं यहाँ पर जो है एक concavemirror बनाता हूँ इस तरीके से। जब मैं concavemirror बनाता हूँ इसको मैं बैक साइड से पॉलिश करता हूँ। जब इसको हम पूरा पॉलिश करते हैं और इसके बीच में हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं जिसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलते हैं इसको? हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। एक लाइन जो है वो ड्रॉ की जाती है, उस लाइन को हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। और इस लाइन के ऊपर, इस पॉइंट पर, यहाँ पर इसको कहा जाता है पोल। और यहाँ पर कोई पॉइंट है, मान लीजिए ये एक पॉइंट है जिसको हम फोकस कहते हैं, ठीक, ये होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब ऑब्जेक्ट कहाँ पर है? विद इन द फोकस, यानी कि फोकस के अंदर, पोल और फोकस के बीच में कहीं यहाँ पर मान लेते हैं, कहीं यहाँ पर है। अब ये ऑब्जेक्ट है हमारे पास ए और बी, ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है ए और बी, अब इसकी इमेज कहाँ पर बनेगी ये हमने सीखनी है। तो आप देख सकते हो कि ए पॉइंट से, जहाँ पर ए पॉइंट है, क्योंकि एक रे ऑफ लाइट यहाँ से निकलेगी, जो रे ऑफ लाइट यहाँ से निकलेगी वो कहाँ जाएगी? स्ट्रेट आगे जाएगी। और अकॉर्डिंग टू रूल जो रे ऑफ लाइट स्ट्रेट जाती है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस होती है, वो जब इसके ऊपर पड़ती है तो रिफ्लेक्ट होने के बाद वो फोकस से वापस चली जाती है। ये इस तरीके से वापस चली जाएगी, ठीक है। तो जो रे ऑफ लाइट यहाँ से निकलेगी ए पॉइंट से, वो पैरेलल होगी टू प्रिंसिपल एक्सिस, इसके पैरेलल होगी, तो वो जब वापस जाएगी तो फोकस से वापस जाएगी। और दूसरी रे ऑफ लाइट जो यहाँ पर एंटर होगी वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से एंटर होगी। कहाँ से? Centre of curvature. और अगर ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से इस तरीके से आती है, यहाँ पर पड़ेगी, तो आपको पता है एक रूल है कि अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से कोई भी रे ऑफ लाइट आती है तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही वापस भी चली जाती है, ठीक। अब ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से आई, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से रूल है ना, सेंटर ऑफ कर्वेचर से आएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर से वापस चला जाएगा। अब ये दो रे ऑफ लाइट जो है वो कहीं मिलती नहीं है।
पैरेलल रे ऑफ लाइट है, कहीं मिलेगी नहीं। जब ये कहीं मिलेंगी नहीं तो फिर क्या किया जाता है इस केस में, इस केस में इनको बैकवर्ड प्रोड्यूस किया जाता है। जैसे इसको यहाँ से बैकवर्ड प्रोड्यूस करेंगे इस तरीके से, और दूसरी जो रे ऑफ लाइट है इसको भी बैकवर्ड प्रोड्यूस करेंगे। जब बैकवर्ड प्रोड्यूस किया जाता है तो ये दोनों रे ऑफ लाइट कहीं इस पॉइंट पर मिलती है, और ये पॉइंट पर जब हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर जो है वो इमेज बनती है। अब ये क्या इमेज बनेगी, इसको हम बोलेंगे ए डैश और इसको बोलेंगे बी डैश। ऑब्जेक्ट क्या था, ए और बी, इमेज क्या बना, ए डैश और बी डैश। इस केस में देखो ये एक ऐसा केस है जहाँ पर इमेज कहाँ पर बनी, इमेज कहाँ पर बनी, ये आपने खुद देखा कि इमेज बनी बिहाइंड द मिरर। कहाँ पर बनी, बिहाइंड द मिरर, क्योंकि पिछले साइड बनी इमेज, बिहाइंड पीछे बनी इमेज। और कैसी बनी, क्योंकि रेज ऑफ लाइट जो है हमने खुद ड्रॉ की, तो ये वर्चुअल इमेज बनी। कैसी बनी, virtual and erect, virtual and erect, सीधा खड़ी इमेज बनी। तो वर्चुअल इमेज है क्योंकि रेज ऑफ लाइट जो है वो रियल में नहीं मिली, बल्कि उनको हमने मिलाया डॉट्स की मदद से। तो वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगी। और साइज क्या होगा इस केस में, तो साइज होगा एनलार्ज, बहुत जो है वो ऑब्जेक्ट से बड़ा होगा। और ये हम कब यूज़ करते हैं, जब हम खुद को जो है, जब हम ऐसे खड़े हो जाते हैं, मिरर हम अपने सामने रखते हैं, और जब हम मिरर के बहुत क्लोज चले जाते हैं, मिरर के क्लोज चले जाते हैं ताकि हमारे पिंपल्स वगैरह जो भी हैं वो बड़ा दिखे, तो हम जितना क्लोज जाते हैं उतना इमेज बड़ी बनती है, उतना इमेज बड़ी बनती है, वर्चुअल इमेज बनती है। तो ये हमारा फर्स्ट केस है। अगर ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में हो, पोल और फोकस के बीच में हो, तो इमेज कहाँ पर बनती है, बिहाइंड द मिरर। और इमेज कैसी होती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट। ये हमारा फर्स्ट केस था। अब हम क्या करेंगे, अब हम सेकंड केस कंसीडर करेंगे। ये फर्स्ट केस हो गया, अब हम सेकंड केस कंसीडर करेंगे। अब जो सेकंड केस हमने कंसीडर करना है, हम मान लेते हैं कि इस केस में जो ऑब्जेक्ट है, इस केस में जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पर है, इस केस में ऑब्जेक्ट जो है वो एट फोकस है। ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, at focus, F O C O S. Object जो है वो फोकस के ऊपर है। अब अगर ऑब्जेक्ट फोकस के ऊपर है तब इमेज कहाँ पर बनेगी वो हम सीखेंगे। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं एक ऐसे ड्रॉ करता हूँ, इसको हम कॉन्केव बोलेंगे, concavemirror. हर बार मैंने concavemirror को ड्रॉ करना है, ड्रॉ किया और इसके बीच में एक लाइन पास की। ये लाइन जो हम देते हैं इसको क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस इसका नाम है, इसको प्रिंसिपल एक्सिस इसको कहा जाता है। और फिर हम क्या करते हैं, हम इस पर कुछ पॉइंट्स देते हैं, मार्क करते हैं। जैसे इस पॉइंट को हम पोल कहेंगे, बीच में कहीं लेंगे इसको मैं फोकस कहूँगा, और इस पॉइंट को मैं कहूँगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, एट फोकस, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। अब बताओ इमेज कहाँ पर बनेगी। देखें इमेज कहाँ पर बनेगी ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ से एक रे ऑफ लाइट निकलेगी और जो रे ऑफ लाइट यहाँ से निकलेगी वो पैरेलल होगी, और आपको पता है कोई भी पैरेलल रे ऑफ लाइट जब इसके ऊपर पड़ती है मिरर के ऊपर तो वो, वो रिफ्लेक्ट होने के बाद वो कहाँ से वापस जाती है, वो फोकस से वापस चली जाती है, फोकस से वापस चली जाती है, ठीक है। दूसरी रे ऑफ लाइट जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से यहाँ से पास होती है तो वो कहाँ से जाएगी, यहाँ पर पड़ने के बाद से वो मिरर पर पड़ेगी और यहाँ पर पड़ने के बाद वो इसी डायरेक्शन से वापस भी चली जाएगी, सेम डायरेक्शन से वापस चली जाएगी। अब आपको दिख रहा है ये दोनों रेज क्या है, ये दोनों रेज पैरेलल हैं, दोनों रेज क्या है, पैरेलल रेज है। अब ये दोनों रेज पैरेलल हैं तो ये कहीं पेपर पर हम इनको मीट करते नहीं देख सकते, ये पेपर पर आप इनको मीट करते नहीं देख सकते। अब ये पेपर पर मीट नहीं करेंगे तो कहाँ पर मीट करेंगे, ये बहुत दूर जाकर मीट करेंगे जिसको हम इन्फिनिटी कहेंगे। क्या कहेंगे, इन्फिनिटी कहेंगे। ये जहाँ पर मिलेंगे उसको हम इन्फिनिटी कहेंगे। और इमेज कहाँ पर बनेगी, इन्फिनिटी बनेगी। और इमेज कैसी होगी, इमेज होगी हाईली एनलार्ज, बहुत बड़ी। कैसी इमेज होगी, हाईली एनलार्ज्ड, यानी कि इमेज काफी बड़ी होगी। और क्योंकि इमेज जो है जहाँ पर भी बनेगी वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगी, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जहाँ पर भी इमेज बनेगी प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगी। और जो नीचे इमेज बनती है वो कैसी होती है, वो होती है रियल एंड इन्वर्टेड। कैसी होगी, इन्वर्टेड, वो उल्टी इमेज होगी, इन्वर्टेड इमेज होगी, वो इस तरीके से नीचे की ओर ऐसे इमेज बनेगी जो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगी, ठीक है। जैसे इसको मैं ए डैश कहूँगा, इसको बी, ऐसे वो उल्टा इमेज बनेगी। तो कोई भी चीज़, कोई भी जब इमेज उल्टी बनेगी ऊपर से नीचे की ओर तो वो इन्वर्टेड, रेज रियल में मिलेंगी तो रियल और इन्वर्टेड इमेज बनेगी और बड़ी होगी हाईली एनलार्ज। ये कहाँ पर हम इस्तेमाल करते हैं, ये हम हेडलाइट में इसका इस्तेमाल करते हैं, हेडलाइट्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखो जैसे यहाँ पर वो हेडलाइट है ऐसे, और पीछे जो है ये, ये जो है, सॉरी, ये ऐसे हेडलाइट है और यहाँ पर फोकस पर बल्ब रखा जाता है, ठीक। फोकस से जब रे-, अ, कोई भी जो है वो रे ऑफ लाइट इसके ऊपर पड़ती है तो वो क्या होता है, वो रे ऑफ लाइट पड़ने के बाद वो इन्फिनिटी तक आगे चली जाती है, बहुत आगे तक चली जाती है, जिसकी वजह से हम रोड में काफ़ी आगे तक देख सकते हैं। तो ये वहाँ पर इस्तेमाल इसका होता है। ये हमारा सेकंड केस है। अगर ऑब्जेक्ट फोकस पर है तो इमेज कहाँ बनेगा, इन्फिनिटी पर इमेज बनेगा।
ये हो गया हमारा सेकंड केस। अब हम समझेंगे थर्ड केस। तो जो हमारा थर्ड केस है वो क्या है, उस चीज़ को समझेंगे। तो थर्ड केस ये यहाँ पर आपको समझाता हूँ। थर्ड केस, थर्ड केस में ऑब्जेक्ट है बिटवीन फोकस, ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, बिटवीन फोकस, फोकस के बीच में and centre of curvature, and centre of curvature, focus और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, ठीक है। कहां पर है, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में। अब फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में कहां, जैसे, तो इसको अब हम समझेंगे। जैसे मैं यहां पर एक मिरर बनाता हूं, इस तरीके से बनाया। अब मैं इसको पॉलिश करता हूं, ऐसे पॉलिश किया। ये करने के बाद मैं कलर चेंज कर लेता हूं। मैंने बीच में एक लाइन ड्रॉ की इस तरीके से, ठीक। लाइन ड्रॉ करने के बाद इसको प्रिंसिपल एक्सिस कहेंगे, इस लाइन को क्या कहेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, ये आप सबको पता है। यहाँ पर इस पॉइंट पर क्या है, पोल है। यहाँ पर मैं कहीं फोकस ले लेता हूँ और ये है सेंटर ऑफ कर्वेचर। ऑब्जेक्ट कहाँ है, between focus and centre of curvature, यानी कि फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, मान लीजिए कहीं यहाँ पर है, ठीक है। अब फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है तो अब इमेज कहाँ बनेगी, इमेज कहाँ बनेगी, हमने वो चीज़ देखनी है कि इमेज की पोजीशन क्या होगी। तो इमेज की पोजीशन मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। जैसे ये ऑब्जेक्ट है, सॉरी हाँ ये ऑब्जेक्ट है। अब यहाँ से जो रे ऑफ लाइट निकलेगी, एक रे ऑफ लाइट जो यहाँ से निकलेगी, इस पॉइंट से जो निकलेगी वो फोकस से, फोकस पर पड़ेगी। कहाँ पर, फोकस से एंटर होगी, ठीक। अब कोई भी रे ऑफ लाइट जो फोकस से एंटर होती है वो कहाँ से वापस जाती है, वो पैरेलल वापस जाती है। यही होता है रूल, हमने यही तो पढ़ा था। दूसरा रे ऑफ लाइट जो यहाँ से निकलेगा, जो सीधा पैरेलल होगा प्रिंसिपल एक्सिस के, तो वो कहाँ से आग वापस चला जाएगा, जब वो रिफ्लेक्ट होगा तो वो फोकस से रिफ्लेक्ट होगा, फोकस से रिफ्लेक्ट होगा तो कहीं यहाँ पर, कहाँ पर मीट कर रहे हैं, इस पॉइंट पर मीट कर रहे हैं। तो जहाँ पर दो रेज ऑफ लाइट मीट करती हैं वहीं पर इमेज भी बनती है। अब आपने इस केस में देखा कि ऑब्जेक्ट जो है वो ये था ए और बी, ये ऑब्जेक्ट था, और जो इमेज बना वो आपने खुद देखा कि इमेज क्या बना, ए डैश और बी डैश यहाँ पर। अब ऑब्जेक्ट यहाँ पर था between focus and centre of curvature object था। Between focus and centre of curvature, between focus and centre of curvature object था। और एक रे ऑफ लाइट जो पैरेलल थी प्रिंसिपल एक्सिस के, वो फोकस से आके आगे आई। दूसरी जो फोकस से एंटर हुई वो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ गया। ये मीट कहाँ की है? Beyond centre of curvature. तो इमेज कहाँ पर बनेगी? तो इमेज बनेगी बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या हम लिखेंगे? Beyond centre of curvature. Image बनेगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर को हम सी से डिनोट करते हैं। और कैसी होगी, साइज क्या होगा? अब आप देख सकते हो क्योंकि ऑब्जेक्ट नजदीक है, इमेज थोड़ी दूर बनी, तो यहाँ पर जो साइज होगा इमेज का वो एनलार्ज होगा। जितना साइज, जितना जो है वो दूर इमेज बनती है, sorry E N L A R G T, enlarge, जितना इमेज दूर बनती है उतना उसका साइज भी बड़ा होता है। और कैसी होगी? रियल एंड इन्वर्टेड, क्योंकि रेज रियल में मीट करती हैं तो रियल एंड इन्वर्टेड, इन्वर्टेड यानी कि ये उल्टा, देखो इन्वर्टेड इमेज बनी और रियल इमेज क्योंकि रेज रियल में मिलती हैं। तो ये है अगर ऑब्जेक्ट फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में हो, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है, तो इमेज कहाँ पर बनेगी? Beyond centre of curvature, centre of curvature से आगे। ये हमारा जो है ये नेक्स्ट थर्ड केस था। अब हम फोर्थ केस को कंसीडर करेंगे। फोर्थ केस को मैं कहीं यहाँ पर, हाँ यहाँ पर ठीक जगह है, मैं यहाँ पर आपको थोड़ा फोर्थ केस समझाता हूँ। अब फोर्थ केस में ऑब्जेक्ट हम लेते हैं एट सेंटर ऑफ कर्वेचर। कहाँ पर लेते हैं? At centre of curvature. Centre of curvature पर जी ऑब्जेक्ट है, कहाँ पर? सी, सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब बना लीजिए उसी तरीके से, सेम, बहुत आसान है। आप इस तरीके से इसको बनाओगे, ये concavemirror है, बना लिया। आप एक लाइन ड्रॉ करोगे, ठीक, लाइन ड्रॉ की, यहाँ पर पोल होगा, यहाँ पर कहीं पर किसी पॉइंट पर फोकस होगा, किसी पॉइंट पर सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, ठीक है, इतना काम हो गया। अब आपने ऑब्जेक्ट कहाँ पर बताना है? At centre of curvature. Object यहाँ पर है, एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये ऑब्जेक्ट है। तो इमेज कहाँ पर बनेगी? तो इस केस में इमेज देखें कैसे बनेगी। एक रे ऑफ लाइट जो यहाँ से निकलेगी पैरेलल, पैरेलल इसके ऊपर आएगी। अब पैरेलल रे ऑफ लाइट जो आती है वो कहाँ से वापस जाती है? शाबाश, आप सबको पता है, वो फोकस से होते हुए आगे जाती है। यहाँ पर फोकस से होते हुए आगे जाती है, क्योंकि ये जो है थोड़ा सा आगे बनी तो इसलिए मैं इसको थोड़ा रब करता हूँ और वापस से मैं इसको बनाऊंगा।
ताकि ये आपको अच्छे से समझ आ सके। मैं इसको दोबारा से ड्रॉ करता हूँ। जैसे ये यहाँ से रे ऑफ लाइट, यहाँ से रे ऑफ लाइट आएगी और मान लेते हैं ये फोकस है, फिर से यहीं से जा रही है तो फोकस से ये आगे जा रही है, ऐसे फोकस से। और दूसरी जो रे ऑफ लाइट है वो रे ऑफ लाइट यहाँ से निकल के, एक ऑब्जेक्ट से निकल के वो कहाँ से जाएगी, वो फोकस से आएगी। जब वो फोकस से आएगी तो कहाँ वापस जाएगी, वो इंसिडेंट रे फोकस से आ रही है तो रूल के हिसाब से वो पैरेलल वापस जाएगी, तो वो पैरेलल वापस जाएगी, कहीं यहाँ पर मीट करेंगे। अब जब ये यहाँ पर मीट करेंगे तो ये जो पॉइंट होगा ये होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर का, क्योंकि ऊपर वाला थोड़ा सा टेढ़ा हो गया। अगर मैं ऊपर वाले को थोड़ा ठीक करता हूँ लगभग इस तरीके का होगा, और ये इस पॉइंट पर मिलेंगे, और ये जो पॉइंट होगा यहाँ पर ये मीट करेंगे। जब मैं इसको ड्रॉ करूँगा तो ये वही पॉइंट होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर का, क्योंकि ये रे ऑफ लाइट थोड़ी सी इस पर टेढ़ी हो गई, ये ऐसे आती है, ये रे ऑफ लाइट यहाँ से आएगी तो ये इस पॉइंट पर मीट करेंगे। अब आप खुद देख सकते हो, अगर ये ए और बी ऑब्जेक्ट था तो इमेज क्या बनेगी, ए डैश और बी डैश। अगर ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पर हो तो इमेज भी कहाँ बनेगी, इमेज भी सेम पोजीशन पर बनेगी, सेम कहाँ पर, at centre of curvature, at C, centre of curvature. Size क्या होगा इस केस में, साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट और साइज ऑफ द इमेज क्या होगा, सेम होगा, क्योंकि जितनी दूरी पर ऑब्जेक्ट है उतनी ही दूरी पर इमेज भी है। ठीक है, साइज क्या होगा, सेम, और ऑब्जेक्ट कैसी बनेगी, इमेज कैसी बनेगी, रियल इमेज होगी एंड इन्वर्टेड, क्योंकि उल्टा वो बनता है तो रियल एंड इन्वर्टेड इमेज होगी। ये आपका केस नंबर फोर है। अब केस नंबर फोर के बाद अब हम केस नंबर फाइव समझेंगे। अब जो फिफ्थ वाला केस है हम उसको अच्छे से देखेंगे। पांचवा जो केस है वो है beyond centre of curvature, fifth case. Fifth case क्या है, बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से थोड़ा सा और आगे, बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, ऑब्जेक्ट है बियॉन्ड सी, कहाँ पर है, beyond C, beyond centre of curvature. तो ठीक है, हम इसको बना लेते हैं, हम इसको बना के समझेंगे, क्योंकि यहाँ पर इसके ऊपर ड्रॉ करना थोड़ा सा मुश्किल काम है और इसीलिए ये कुछ टेढ़ा हो जाता है।
जैसे मैं यहाँ से इसको ऐसे ड्रॉ करता हूँ, ऐसे बना लिया। अब क्या करूँगा मैं, अब मैं इसको, इसके बीच में एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, ऐसे लाइन ड्रॉ की। लाइन ड्रॉ करने के बाद मैं कुछ पॉइंट्स लेता हूँ, जैसे इसको मैं पोल बोलूँगा, इसको मैं सेंटर, ये फोकस बोलूँगा, इसको मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलूँगा। अब ऑब्जेक्ट कहाँ पर है? Beyond centre of curvature, centre of curvature से इधर कहीं मान लीजिए यहाँ पर है, बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये ऑब्जेक्ट है। अब इमेज कहाँ पर बनेगी, तो इमेज कैसे बनेगी, अब आप देख सकते हैं कि इस केस में जब यहाँ से ऐसे रे ऑफ लाइट निकलेगी तो पैरेलल होगी। जो भी रे ऑफ लाइट पैरेलल होती है वो पड़ने के बाद कहाँ से वापस आती है, शाबाश, तो आप खुद बता सकते हो कि वो रे ऑफ लाइट पड़ने के बाद फोकस से वा, वापस आती है। कहाँ से वापस जाती है? फोकस से रिफ्लेक्ट होने के बाद आगे जाती है, फोकस से गई, ठीक। जो रे ऑफ लाइट पैरेलल थी वो फोकस से आगे जाएगी, और अब रे ऑफ लाइट जो फोकस से एंटर होगी, कहाँ से? फोकस से एंटर होगी, तो वो पड़ने के बाद वो कहाँ से वापस आएगी? वो पड़ने के बाद मैं इसको दोबारा से थोड़ा अच्छे से ड्रॉ करता हूँ कि रे ऑफ लाइट जो यहाँ से आती है तो ये फोकस से पड़ने के बाद ऐसे आगे गई, और फोकस से पड़ने के बाद जब आगे जाती है तो वो पैरेलल वापस आती है। कैसे वापस आती है? पैरेलल वापस आती है। तो ये थोड़ा सा इसको मैं फिर से सही से बनाता हूँ। जैसे यहाँ से एक रे ऑफ लाइट निकलती है तो वो कहाँ पर जाएगी? फोकस से, और जिस वक्त फोकस से जाएगी तो वो फोकस से जाने के बाद वो कहाँ से वापस आती है? वो पैरेलल वापस आती है, पैरेलल। तो पैरेलल वापस आती है, कहीं यहाँ पर इस पॉइंट पर मिलती है। और ये जो पॉइंट होता है ये कौन सा पॉइंट है? जब हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं ऐसे, तो ये कौन सा पॉइंट है? ये है between centre of curvature and focus. तो अगर ऑब्जेक्ट है beyond centre of curvature, centre of curvature से इधर अगर ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहाँ पर बनेगा? Between centre of curvature and focus, इसके और इसके बीच में। तो इसको मैं ए और बी अगर नाम देता हूं तो इसका नाम क्या बनेगा? ए डैश और बी डैश। इस केस में साइज क्या होगा? अब देखो इमेज नजदीक बन रही है, इमेज नजदीक है, ऑब्जेक्ट दूर है, तो साइज छोटा होगा, जिसको हम डिमिनिश्ड कहते हैं। तो यहाँ पर अगर object beyond centre of curvature होगा तो इमेज कहाँ पर बनेगा? तो इमेज बनेगा between centre of curvature and focus, जैसे यहाँ पर बन रहा है। और साइज क्या होगा? साइज थोड़ा छोटा होगा इमेज का, डिमिनिश्ड जिसको हम कहते हैं।
छोटा साइज होगा और रियल एंड इन्वर्टेड इमेज होगी। नेचर क्या होगा? रियल एंड इन्वर्टेड। इन्वर्टेड क्यों? क्योंकि ये उल्टा बनी और रियल में है, रेज रियल में मिली, ठीक है। तो ये आपका फिफ्थ वाला पॉइंट है जो मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया। अब जो नेक्स्ट वाला है, लास्ट जो सिक्स्थ केस है, जो लास्ट केस है, उसको हम समझेंगे। तो लास्ट केस को हम यहाँ पर, मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, हम यहाँ पर समझेंगे सिक्स्थ केस। सिक्स्थ केस क्या है? ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी। ऑब्जेक्ट कहाँ पर? एट इन्फिनिटी। अब इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट है। आपको इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट एक याद रखना है कि जब बहुत दूर से रेज ऑफ लाइट आती है ना, तो वो आगे आते हुए पैरेलल हो जाती है। जैसे ये एक ऑब्जेक्ट है ए, जब यहाँ से रेज निकलती है ना तो वो डाइवर्जिंग टाइप होती है, ऐसे डाइवर्जिंग। लेकिन जितना वो ट्रैवल करती हैं आगे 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 आगे, तो ये पैरेलल होती जाती हैं, पैरेलल होती जाती हैं, ये पैरेलल रेज हो जाती है, ठीक है। तो वैसा ही होगा कि जब मैं यहाँ पर, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसी तरीके से मैं एक कॉन्केव बनाता हूँ और कॉन्केव ये बनाने के बाद मैं इसके बीच में एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, प्रिंसिपल एक्सिस। यहाँ पर मैं इसको पोल कहता हूँ, यहाँ पर फोकस और ये होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब क्या होगा, रेज ऑफ लाइट पैरेलल ही कहीं से आती हैं और इन्फिनिटी से आ रही हैं। अब इन्फिनिटी बहुत दूर है, हम पेपर पर शो नहीं कर सकते, हम ये मान लेते हैं ये है इन्फिनिटी से रे ऑफ लाइट आती है, ये इन्फिनिटी से आ रही है, ठीक है। दूसरी रे ऑफ लाइट ये आ रही है। अब जो भी इन्फिनिटी से रेज ऑफ लाइट आती हैं वो पैरेलल होती हैं। अब पैरेलल रेज जब यहाँ से रिफ्लेक्ट होती हैं तो वो कहाँ से आगे जाके पास होती हैं, फोकस से पास होती हैं। दूसरी रे ऑफ लाइट जो ऊपर से आ रही थी वो भी कहाँ से पास होगी, वो भी फोकस से पास होगी। अब दोनों रेज ऑफ लाइट कहाँ पर मिल रहे हैं, फोकस पर मिल रहे हैं, क्योंकि दोनों रेज ऑफ लाइट जो है ये फोकस पर मिल रहे हैं, दोनों रेज ऑफ लाइट इस जगह फोकस पर मिल रहे हैं। तो इमेज अगर ऑब्जेक्ट होगा इन्फिनिटी, अगर ऑब्जेक्ट होगा इन्फिनिटी तो उस केस में जो इमेज बनेगी वो कहाँ पर बनेगी, इमेज बनेगी फोकस के ऊपर, फोकस पर, एफ पर, यहाँ पर इमेज बनेगी। और साइज क्या होगा, बहुत छोटा, आप देख सकते हो कितना छोटा, तो ये हाईली डिमिनिश्ड होगा। क्या होगा, हाईली डिमिनिश्ड, बहुत ही छोटा, D I M I N I S H E D, highly diminished, बहुत ही ज्यादा छोटा जो है इसका साइज होगा। और होगी ये रियल and inverted, real and inverted, ये यहाँ पर मिलेंगी, थोड़ा सा नीचे साइड मिलेंगी और इन्वर्टेड इमेज बनेगी, ठीक है, अपराइट इमेज नहीं बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड। तो ये आपका लास्ट वाला केस था इसमें, जो सिक्स्थ वाला केस है। अब जितना भी अभी तक हमने जो भी केसेस हमने अभी तक देखे, ये सारे मैं आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में बता बताऊंगा। मैं आपको यहाँ पर एक नई स्लाइड से ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा, क्योंकि एक्सप्लेन करना इन चीज़ों को अच्छे से ता, ताकि आपको याद रहे बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर एक इस तरीके से एक concavemirror बनाता हूँ। अब बार बार मैं इसको पॉलिश नहीं करता, लेकिन ये अंडरस्टूड होना चाहिए कि यही कॉन्केव है। फिर मैं इसके बीच में से एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, किया मैंने लाइन ड्रॉ। अब लाइन ड्रॉ करने के बाद आपको भी पता है कि इस पॉइंट को पोल कहते हैं, इस पॉइंट को फोकस कहते हैं, इसके बाद जो होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर, और ये जो लाइन है इसको कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। मैं आपको अब नटशेल सारी चीज़ें बताना बताना चाहता हूँ। अब अगर ऑब्जेक्ट है between focus and pole, focus और पोल के बीच में अगर ऑब्जेक्ट है, जैसे अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पर है तो इमेज कहाँ पर बनती है, तो हमने सीखा था इमेज बिहाइंड द मिरर बनती है, इमेज कहीं यहाँ पर बनती है, वर्चुअल और इरेक्ट, है ना, फर्स्ट केस। दूसरा केस, ये तो फर्स्ट केस है क्योंकि यहाँ पर एक रे ऑफ लाइट ऐसे जाती है, वो पड़ने के बाद फोकस से आगे चली जाएगी। दूसरी रे ऑफ लाइट जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है वो जब यहाँ से आगे जो है वो जाएगी इस तरीके से, मान लीजिए ये इतना थोड़ा बड़ा है यहाँ से, तो ये कहीं मिलती नहीं है, डाइवर्जिंग है। तो यहाँ पर जब हम इनको बैकवर्ड प्रोड्यूस करते हैं तो ये इस पॉइंट पर मिलती हैं, तो यहाँ पर इमेज बनती है। ये हमने फर्स्ट केस जो है वो हमने समझा था। फिर इसके बाद जब हम नेक्स्ट केस को समझते हैं तो हम उस केस में क्या कहते हैं कि हम अगर ऑब्जेक्ट को हम थोड़ा सा और पीछे ले जाएं, ऑब्जेक्ट को कहाँ पर ले जाएं, फोकस पर ले जाएं। ऑब्जेक्ट को जब हम फोकस पर ले जाते हैं, यहाँ पर फोकस पर, तो इमेज कहाँ पर बनती है, इमेज कहीं बनती है इन्फिनिटी, बहुत दूर। और एक केस है कि अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है तब इमेज बनती है फोकस के ऊपर। तो उल्टा है, अगर फोकस पर ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहाँ पर बनती है, इन्फिनिटी बनती है। अगर इन्फिनिटी ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहाँ पर बनती है, फोकस पर बनती है। ये दो पॉइंट्स। एक फिर अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर पर यहाँ पर ऑब्जेक्ट है तो इमेज भी यहीं पर बनती है। तो अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ऑब्जेक्ट है, इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनती है। ये बहुत आसान है याद रखना। फोकस पर है इन्फिनिटी, इन्फिनिटी पर है फोकस, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनेगा, साइज सेम रहेगा। फिर इसके बाद ये तो ये हो गया। फिर जो नेक्स्ट आता है कि अगर दो केसेस और हैं, वो दो केसेस क्या हैं उसको हम समझेंगे। अगर ये सेंटर ऑफ कर्वेचर वो फोकस, अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में है तो कहाँ बनेगी? बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। अगर सी और एफ के बीच में है तो कहाँ पर बनेगी? Beyond C, beyond centre of curvature. अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में ऑब्जेक्ट है, इमेज बनेगी बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। और इसका उल्टा है नेक्स्ट, अगर बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ पर कहीं ऑब्जेक्ट है बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो इमेज बनेगी between centre of curvature and focus कहीं यहाँ पर, इसी का उल्टा। ठीक है, तो चीजों को कैसे याद रखना है, बहुत आसान है। अगर फोकस पर है, अगर फोकस पर है तो इंफिनिटी, इंफिनिटी पर है फोकस, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर है सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बनेगा। अगर फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है, कहीं यहाँ पर है, तब बनेगा बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। और अगर बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर है तब बनेगा between centre of curvature and focus. तो ये चार पांच इमेज फॉर्मेशन जो है ये आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के हिसाब से ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको एक, अ, ऐसे पैराग्राफ जैसा आता है, पैराग्राफ आता है इस तरीके से, ऐसे ऐसे होगा, और उस पर क्वेश्चंस किस तरीके से होंगे, जैसे पोजीशन ऑफ इमेज यहाँ पर लिखा होगा, सॉरी पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट लिखा होगा, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट। फिर आपने क्या करना है, यहाँ पर पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट लिखा होगा, जैसे होगा एट फोकस या होगा बिटवीन पोल एंड फोकस, इस तरीके से। आपने क्या करना है, आपने पोजीशन ऑफ इमेज, इमेज की पोजीशन क्या है उसको फिल करना है इस इन सीरियल्स में। आपको साइज बताना है, इमेज के का साइज क्या होगा, आपने नेचर ऑफ द इमेज बताना है, या चाहे वो वर्चुअल है या इरेक्ट है, ये सारी चीज़ें आपको फिल कर। तो ये तभी आपको आएंगी जब आपको पता होगा कि पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है और इमेज कैसी बनेगी, साइज क्या होगा और नेचर क्या होगी। और इसी के साथ मैं आज का लेक्चर जो है इसको यहाँ पर ख़त्म करता हूँ। आप इस लेक्चर को देखें, कोई भी फीडबैक हो आप वो फीडबैक दे सकते हैं, कोई पॉइंट जो आपको समझ ना आया हो आप उसको फिर से रेज कर सकते हैं, मैं इसको वापस से जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊंगा। प्लस ये चीज़ है कि हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और आगे और बढ़ाएं, इसको शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये पहुंचे और हर किसी को थोड़ा बहुत इससे फ़ायदा हो। Thank you, thank you so much.